तो चलो, आज हम सीखेंगे हिंदुस्तानी शास्त्रिय संगीत के कुछ नए सुर्फ We'll learn the basic notations of Indian classical music इसका कुछ-कुछ हिस्ता आपने अल्रेडी सीखा है Okay, I think you already know how to sing the seven basic notations of Hindustani classical music सारे गाम पधनी And what is this? This is the higher variation of सा, that is सा Okay, actually हिंदुस्तानी शास्त्रिय संगीत में 12 स्वर्फ होते हैं इन सबको हम लोग स्वर्फ कह सकते हैं पर आज हम केवल सीखेंगे सारे गाम पधनी तातोल और उसका higher version सा अगर आपको ये सार स्वर्फ आ गए तो आप इनके अलग-अलग combinations बनाकर उसके उपर शब चोड़कर दुनिया का कोई भी गानका सकते हैं आप जानते हो आजकर आप TV shows में बहुत सारे लोगों को अच्छे अच्छे गाने आपे में देखते हो लेकिं उस एग गाने के पीछे हजारों घंटों की तपस्या होती है रियाज होता है So if you want to sing well, you must know the basic notations of Indian classical music Okay? And you will be taught today a few other cards that is their combinations Okay? Like if I combine the letter a with an, I get the word an a with n, I get the word an a with t, I get the word an Okay? So this way if we do various combinations, we can sing any song in the world अगर आप्छा क्लासिकल बेस अपका हो तो आप कोई भी किसुम का, even western गाना बहुत अच्छे सिका सकते है Do you want me to prove it to you? Come on, follow me I am going to our very talented music sir May not sir, hello Now, my favorite song and I am sure your favorite song is the happy birthday song I will prove to you that I can sing one kind of it and sir is magical Sir, उसके आपको हिंदुस्तानी क्लासिकल में notation बताने हाल है Sir, आप चैलेंगे रेडी है? Yes उझे नहीं आते हैं? Okay So, हो जाए शुरू, let's take a walk Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you So, कैसा लगा लगे लेपाटे में? इसी तरह हम सुभी में खेए कोट से गार सकते हैं और सुदों से रयागाना मना सकते हैं Are you ready to learn more? Now, सथाथे टीचर will explain you The Alamkaars in Indian Classical Music Ready to go? चड़ो अब हम लोग स्वीकते हैं Hindu स्वारी शास्प्रिय शिपसंगीत के स्वार्थ Shall we start with the music, sir? Yes Okay, so students, first listen to me, okay? Now, और एक बार, हम लोग को क्या करना है? हम लोग सीरी जैसे चलते हैं वैसे ही सूर को नीचे से उपर तक ले जाएंगे और उसको बोला जाता है आरोह नीचे से उपर तक जाना तो चलो एक बार सुम लेते हैं सालेगा मा बाधानी सा पहुत जे उपर, अभी उपर से नीचे आना है उसको बोलेंगे अब रोह, ओके? तो नीचे आते हैं अभी सानी रापा मा गरे सा आ गए नीचे गले गौरा मिल गई अभी हम लोग यह जो साथ सुझ है इसके कॉम्बिनेशन सीखेंगे ओके? तो इसको हम लोग अलंकार भी बोलते हैं तो कॉम्बिनेशन में क्या होगा? सा दो बार, रे दो बार ऐसे करके सब जो है कुछ सारे को हमको दो बार बोलना है ओके? सा सा रे रे ऐसे ठीक है? अभी म्यूजिक के साथ करते हैं सा सा रे रे गागा अमा पापा धा गाली नी साथा सासा ले नी दाधा पापा मामा गले रे साथा अभी आड़ो हाँ पैटर तो सासा रे रे गले गले मामा पापा धाधा नी दाधा नी जाएंगे अगरो हाँ सासा रे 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 सासा अभी तीस राइस में सात तीन बार रे तीन बार सब अभी तीन तीन बार बोलना होगा Now, अभी आरोह और अभ्रोह ठीक है? सा सा लिरी रग्रा ग्रादा मामा पा पा पादा ग्रादा भी इनी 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 सा ग्रोह विवाइस भी करना है चुलो अभी आरोगा करेंगे इसी चौट्या रचार कार अभी शीचाहेंगे अब रोह जिसको हम लोग अलदकर बोलते हैं वो प्रैक्टिस कर लेना और टीचर को वीडियो खिख देना ओके? बाई एक्रिवाल